So hello everyone, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। अगर आपने बाकी वीडियोस को नहीं देखा है जो कि चैनल पर ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, काफ़ी सारे एजुकेशनल वीडियोस अपलोड हो रहे हैं, तो आप डेफिनेटली देख लेना उन वीडियोस को। एंड साथ में गई सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट भी आपको ज़रूर से करना है, क्योंकि उसके बिना तो यार नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगा। तो इन सब चीज़ों को करने के बाद आगे बढ़ेंगे एंड बात करेंगे आज एक और शेयर के बारे में। और आपको पता है बेसिकली आपको थंबनेल देख करके ही पता चल गया होगा, Angel One Ltd के बारे में बात करेंगे। एंड इस वीडियो में हम कैसे बात करने वाले हैं, क्या-क्या बात करने वाले हैं, तो सबसे पहली चीज़ इस वीडियो में हम बात करेंगे टेक्निकल्स के बारे में, ठीक है, एंजल वन के कुछ टेक्निकल्स के बारे में एंड कुछ fundamentals, बहुत थोड़े से fundamentals एंड बहुत ज़्यादा टेक्निकल्स। आप बोलोगे यार बिजनेस कहाँ गया, ठीक है, अगर आपको लॉन्ग टर्म में जाना है, ठीक है, <clears throat> sorry, अगर आपको लॉन्ग टर्म में जाना है तो आप जा सकते हो, बिल्कुल मैं आपको रोकूंगा नहीं, बट मैं इस वीडियो में एक शॉर्ट टर्म कॉन्टेक्स्ट आपको बता रहा हूँ कि शॉर्ट टर्म में आप कैसे जा सकते हो, क्या-क्या कर सकते हो एंड क्या-क्या पॉसिबिलिटी है, ये सब कुछ। लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म का भी मैं आपको बताऊंगा, डेफिनेटली बताऊंगा, बट उसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है मैंने आपको बताया हुआ है, business is very important for long term and उसी के बारे में बात करेंगे थोड़ा सा, बट आगे बढ़ते हैं एंड सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो पहली चीज़, ये कंपनी करती क्या है, पहले मैं आपको कुछ बेस समझाता हूँ, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो में आप देख सकते हो, पहले मार्केट कैप आप देख लो फिर पहले तो <clears throat> सॉरी अगेन थोड़ा गला खराब है गाइस। मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप है 11,500 करोड़, मतलब ये एक मिड कैप टाइप कंपनी है। एंड मैं आपसे हमेशा कहता हूँ, आपने कभी सुना भी होगा मेरे पहले के वीडियोस में कि हमेशा लॉन्ग टर्म आप बड़े स्टॉक्स में करो, 3 लाख, 4 लाख, 2 लाख, 1 लाख, इस तरह के स्टॉक्स में करो। एंड छोटे स्टॉक्स में आप लॉन्ग टर्म में जाओ, मिड कैप स्मॉल कैप जो 11,000, 15,000, 20,000 ऐसे स्टॉक्स होते हैं, उनमें आप शॉर्ट टर्म में जाओगे तो बहुत रिस्क बढ़ जाता है एंड साथ में लॉन्ग टर्म में जाओगे तो अच्छा गेन्स भी आपको मिलता है और कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिस्क भी कम होता है। तो यहाँ पे मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ कि 11,500 मार्केट कैप में भी आप शॉर्ट टर्म में जा सकते हो, ठीक है, आप समझो इस चीज़ को। एंजल वन क्या करता है, एंजल वन एक्चुअली एक business of stock, financial services, ठीक है, commodity, currency broking, institutional broking, providing margin for trading facility, मतलब वो ऑप्शंस, ट्रेड, इंट्राडे, डिपॉजिटरी, मतलब ये सब काम ये करती है। मतलब सिंपल जैसे एंजल वन है, ग्रो है, अपस्टॉक्स है, जीरोधा है, उसी तरह से। अब यहाँ पे बात ये आती है तो इससे क्या रिलेशन, अब आप इस चीज़ को समझो, जब भी इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, पहले इन्फ्लेशन बढ़ता है, उसके पीछे पीछे इंटरेस्ट रेट जाता है। जैसे इन्फ्लेशन पीक आउट करता है, इंटरेस्ट रेट उसके कुछ महीनों बाद पीक आउट करता है, इन्फ्लेशन नीचे आना स्टार्ट होता है, तब इंटरेस्ट रेट जो है पीक आउट करता है एंड धीरे धीरे इन्फ्लेशन जब और नीचे आता है तब इंटरेस्ट रेट को भी धीरे धीरे नीचे नीचे ले आया जाता है, ठीक है, मतलब नीचे आ जाता है।
अब यहाँ पे जब इंटरेस्ट रेट नीचे आता है, जब इन्फ्लेशन नीचे आता है, तब क्या होता है, पैसा मार्केट में आता है, stock market में पैसा आता है, जाता नहीं है। और जब ये इन्फ्लेशन एंड इंटरेस्ट रेट बढ़ते रहता है तो स्टॉक्स घटते हैं, पैसा मार्केट से निकल करके दूसरे जगह पे दूसरे आ, मतलब फिक्स डिपॉजिट्स एंड इन सब में ज़्यादा जाता है, क्योंकि वहाँ पे इंटरेस्ट रेट थोड़े ज़्यादा मिल रहे होते हैं एंड वाइस वर्सा। आप समझ गए। अब यहाँ पे देखो जैसे ही मार्केट बढ़ेगा, ठीक है, मार्केट में बुल बियर तो होते रहता है, बट एक बुल रन होता है, बियर बियर एक होता है जिसमें कि यार मार्केट गिरते रहता है, गिरते रहता है, टाइम करेक्शन, फिर गिरा, फिर टाइम करेक्शन, फिर थोड़ा ऊपर गया, फिर टाइम करेक्शन, फिर नीचे आया, इस तरह करके मार्केट फंसा हुआ रहता है। और निफ्टी भी कुछ हद तक ऐसे ही फंसा हुआ था, लेकिन अब निफ्टी जो है ऊपर जा रहा है, एक बुल रन आ रहा है और प्लस क्या हो रहा है, इंटरेस्ट रेट नीचे आ रहा है, इन्फ्लेशन भी देखो इंटरेस्ट रेट तो भी नीचे आना स्टार्ट नहीं हुआ है, बट इन्फ्लेशन नीचे आना स्टार्ट हो चुका है, इंटरेस्ट रेट में पॉज लग चुका है, ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं इंटरेस्ट रेट पीक आउट कर चुका है। वैसे हम अभी कह भी नहीं सकते कि यार इंटरेस्ट रेट पॉज हो चुका है, क्योंकि एफओएमसी का बैठक जो है थर्टींथ फोर्टींथ को है, फोर्टींथ के लास्ट मतलब लेट हमें न्यूज़ मिलेगा एफओएमसी के बैठक में क्या हुआ आखिरकार, एंड उसके बाद ही हम डिसाइड कर पाएंगे यार इंटरेस्ट रेट पॉज हुआ या नहीं हुआ। बाकी एमपीसी का जो मीटिंग है आठ तारीख को, आपको पता होगा आठ तारीख को दस बजे इसका रिजल्ट आने वाला है, छः सात को मीटिंग है। और आ, मतलब इस चीज़ में जो है आ, मुझे मुझे और बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि इंटरेस्ट रेट जो है इस बार भी पॉज ही रहेगा, ठीक है, इंटरेस्ट रेट को आरबीआई इंक्रीज नहीं करेगी, बट देखना यह है कि फेड क्या करती है। तो यहाँ पे जो है इन्फ्लेशन तो नीचे आ ही रहा है, खासकर इंडिया का तो बिल्कुल आ रहा है। तो इन सब सिनेरियोज को देखते हुए हमें ये समझ में आता है कि एक बुल रन आ रहा है, एंड जब भी बुल रन आता है, ठीक है, अब हमें तो देखो यार सही बताऊं, हम लोग जो है हमने काफ़ी बार डिस्कस भी किया था निफ्टी का बॉटम एंड निफ्टी एनालिसिस, तो हमने देखा था कि निफ्टी किस तरह से बॉटम बना रहा है, कहाँ बॉटम बना सकता है, बहुत चीज़ें हमें पता रहती है जो मार्केट को रेगुलरली ट्रैक करते हैं, ठीक है। जो मार्केट को रेगुलर ट्रैक नहीं करते हैं, जिनके दोस्त होते हैं पांच, जिसमें से चार दोस्त बोलते हैं यार ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है मार्केट में, तो ये हो रहा है मार्केट में, वो हो रहा है। जब वो लोग ऐसा बोलना स्टार्ट करते हैं यार अब तो सारे स्टॉक्स भाग रहे भाग रहे हैं, अब तो यार बुल रन आने वाला है, अब तो ऊपर जाएगा स्टॉक, ये स्टॉक भी ऊपर जा रहा है, वो भी ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे जो आप होते हो ना, तो आपको ऐसा लगता है कि यार अब तो बुल रन आ रहा है, अब तो पैसे बहुत बनेंगे। तो वो क्या करता है अपने जीरोधा, एंजल वन, अपस्टॉक्स, इस तरह के अकाउंट्स में आता है, एंड अकाउंट अगर डीएक्टिवेट हो चुका होता है उसको एक्टिवेट करवाता है, एएमसी चार्जेस होते हैं उसे पे करता है, एंड इन सब चीज़ों से फिर वो कंटिन्यू करता है, एंड जब तक बुल रन चलता है वो रहता है, स्टॉक्स बाई करता है, ब्रोकरेजेस देता है। तो इन सब में क्या होता है, इस तरह के बहुत सारे लोग होते हैं जो बुल रन का नाम सुन करके आ जाते हैं, एंड वो जो है बुल रन में पार्टिसिपेट करने के लिए आ जाते हैं। और मैं ये नहीं कह रहा ये सही है गलत है, वो अलग पॉइंट है बिल्कुल ही, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जब वो आएंगे तो वो कहाँ पे आएंगे, ऑब्वियसली अपस्टॉक्स पे आएंगे, एंजल वन पे आएंगे। तो एंजल वन पे अगर आएंगे तो स्टॉक बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि वो स्टॉक बाई करेंगे, अब आके बैठे तो नहीं रहेंगे, कुछ बाई करेंगे, कुछ सेल करेंगे, कुछ और ज़्यादा बाई करेंगे, फिर सेल करेंगे। तो इन सब में जो है ब्रोकरेजेस लगेगा, अगर ट्रेड करते हैं तो उसमें भी ब्रोकरेज और आता है। तो इन सब चीज़ों के वजह से जब भी बुल रन आता है तो एंजल वन जैसे स्टॉक्स जो कि इस तरह के ब्रोकिंग में काम करते हैं वो बढ़ते हैं, ठीक है।
अब उसी का ऑपोजिट जब बियर रन आता है, जब मार्केट गिरता है, तब यही स्टॉक्स गिरते हैं। क्यों? क्योंकि बियर रन में लोग परेशान हो जाते हैं, लोग छोड़ देते हैं मार्केट, देखना बंद कर देते हैं, ट्रेड करना बंद कर देते हैं, इन्वेस्ट करना बंद कर देते हैं, सेल बाय कुछ नहीं करते। तो इन सब चीज़ों में जो होता है ब्रोकरेज और ये सब कुछ खत्म हो जाता है, तो स्टॉक नीचे आ जाता है। एंड इसी वजह से कोरोना में जो है इन ये सब स्टॉक्स बहुत चले थे, क्योंकि बहुत सारे लोग आए थे कोरोना में मार्केट में। अब यहाँ पे मैंने आपको बेस समझा दिया कि क्यों मैं यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए आपको बोल रहा हूँ, क्योंकि मार्केट में अप्स एंड डाउन्स आते हैं। जब भी बुल रन आता है तो यहाँ पे ये स्टॉक्स बहुत भागते हैं, लेकिन जैसे ही बुल रन खत्म हो जाता है उसी तरह से ये स्टॉक्स उतने ही गिरता, गिर जाते हैं। मतलब उतने नहीं गिरते, लेकिन हाँ अच्छे खासे गिरते हैं। मैं आपको पहले दिखाऊंगा टेक्निकल में, अगर आप देखोगे, ये देखो कितना कितना गिरता है, ये देखो, ये अगर आप देखोगे ना यहाँ से कितना गिरा है, देखो यहाँ पे जिस टाइम पे ये गिर रहा था देखो कितना गिरा, उसके बाद ये थोड़ा ऊपर गया, फिर गिरने लगा, एंड अब ये फिर से क्यों ऊपर जा रहा है, वही मार्केट में बुल रन स्टार्ट हो रहा है तो ये भी ऊपर जा रहा है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ कि आप शॉर्ट टर्म में चांस मतलब एक ट्रेड ले सकते हो इस तरह से। बाकी शॉर्ट टर्म का मतलब भी मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं। बहुत लोगों को लग रहा है तीन चार दिन <clears throat> सॉरी तीन चार दिन, पाँच दिन, दस दिन, बस, ऐसा नहीं है। देखो यार, दो तरह का शॉर्ट टर्म होता है मेरे लिए तो कम से कम। एक होता है जिसमें आप तीन परसेंट, पाँच परसेंट, मैक्सिमम सात परसेंट इस तरह का कमाते हो, ठीक है, और इत, इतना गेंस मिल जाता है आपके लिए, एनफ है, आप निकल जाते हो। एक होता है जिसमें आप बीस, तीस परसेंट, दस परसेंट से ऊपर, मतलब पंद्रह, बीस, तीस, पच्चीस इस तरह का परसेंटेज में आप ट्रेड लेते हो ताकि आपको इतना परसेंट गेन हो सके, और उतना गेन होता है फिर आप निकलते हो, मतलब पच्चीस तीस परसेंट गेन आता है मैक्सिमम, तब आप निकलते हो। और पच्चीस तीस परसेंट गेन वो बहुत जल्दी नहीं आता, उसके लिए आपको एक महीने या पंद्रह दिन या डेढ़ महीने आपको होल्ड करना पड़ता है। तो मैं इसी को शॉर्ट टर्म कह रहा हूँ जिसमें आप एक महीने डेढ़ महीने होल्ड करोगे, क्योंकि यार दो चार दिन पाँच दिन में एग्जिट कर जाने पर वो तो एक तरह का ट्रेड ही हुआ। मैं ये नहीं कह रहा कि वो शॉर्ट टर्म नहीं हुआ, लेकिन उसमें उतना ज़्यादा आप कह सकते हो, एक तो रिस्क ज़्यादा हो जाता है उसके ऊपर से, छोड़ो कभी और बात करेंगे उसके बारे में। पहले देख लेते हैं इसके कुछ क्वार्टर्स को कि आखिर इसने क्वार्टर्स में कैसा किया था, क्योंकि देखो यार जब भी मैं आपको, मैंने आपको शायद बताया भी था कि जब भी आप यहाँ पे आप डबल डिजिट में जाते हो, खासकर पंद्रह बीस परसेंट तक जाते हो, तो आपको ये भी देखना होता है कि पीछे से फंडामेंटल्स भी टेक्निकल को सपोर्ट कर रहे हो। अगर टेक्निकल पैटर्न कुछ ऐसा बन गया हेड एंड शोल्डर टाइप का, ठीक है, एंड यहाँ पे ये ब्रेकआउट भी हो गया, रिटेस्ट भी हो गया, लेकिन यहाँ पे फंडामेंटल्स तो एकदम बहुत बेकार फंडामेंटल्स है, क्वार्टर्स बहुत बेकार आए हैं, profit and loss statement बहुत बेकार है, फाइनेंशियल ईयर में बहुत बेकार परफॉर्म किया है, तो वो स्टॉक क्या होगा ना, ब्रेकडाउन होकर के नीचे आ जाएगा। एंड अगर वही, अगर एक weak cup and handle pattern भी बना है, हल्का सा इस तरह से छोटा सा हैंडल बना है और फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रांग है, तो यही कप एंड हैंडल पैटर्न आपको वही बीस तीस परसेंट निकाल करके देगा। अब वापस आते हैं मार्च 22 मार्च 23 कंपेयर करेंगे, 681 826 इंक्रीज हुआ है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 296 से 385 इंक्रीज हुआ है। मार्जिन भी अगर आप देखोगे तो 44% से 47% का मार्जिन हो चुका है। यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी इंक्रीज हुआ है एंड नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे 205 से 267 हो चुका है। ईपीएस भी चौबीस रुपये से अराउंड बत्तीस रुपये पहुंच चुका है।
अब यहाँ पे रिजल्ट्स तो ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक और ट्विस्ट है। ट्विस्ट क्या है? रिजल्ट जो है वो हाईएस्ट एवर है। मतलब क्या, अगर आप सेल्स देखोगे कितने 826, मैं आपसे पूछता हूँ, आप वीडियो को पॉज करके ये बताओ क्या आज से पहले मार्च 2020 के बाद से अभी तक क्या एक भी बार 826 के सेल्स के ऊपर कभी सेल हुआ है? मतलब 826 का जो लेवल है उसको, जो लिमिट है 826 करोड़, उसको कभी क्रॉस किया है सेल्स ने? कभी नहीं किया है, और ये हाईएस्ट एवर है। उसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 385 कभी आया इससे पहले? नहीं, हाईएस्ट एवर है। Profit before tax highest ever है। नेट प्रॉफिट देख लो 267 कभी आया है? नहीं, हाईएस्ट एवर है। ईपीएस भी आप देख सकते हो 32 का ईपीएस कभी नहीं था, हाईएस्ट एवर है। तो इसका मतलब क्या हुआ, कंपनी अपने हाईएस्ट एवर प्रॉफिट्स दे रही है, हाईएस्ट एवर सेल्स दे रही है, लेकिन इस हिसाब से टेक्निकली हाईएस्ट एवर प्राइस पे भी कंपनी को रहना चाहिए, मतलब कंपनी को ऑल टाइम हाई पे होना चाहिए। लेकिन कंपनी अगर ऑल टाइम हाई पे नहीं है तो this is the opportunity, this is an opportunity to make some good gains. और क्या बाकी ये एक बहुत अच्छी बात है कि कंपनी अपने हाईएस्ट एवर नंबर्स पोस्ट कर रही है, जो क्या करेगा, जो टेक्निकल को सपोर्ट करेगा एंड हेल्प करेगा। बाकी profit and loss statement में देख लो यार, वही सेम चीज़ है, आप पॉज करके देख लो। बाकी वीडियो बहुत लंबा हो जाता है इसलिए मैं आ, मतलब मैं इसलिए बोलता हूँ यार देख लो एक बार पॉज करके, बहुत सिंपल है यार, आप देख लोगे टू थाउजेंड ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री को कंपेयर कर लो, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। हाईएस्ट एवर नंबर्स है, बिल्कुल सब चीज़ सही है, मार्जिन भी यहाँ तक इंक्रीज हो रहा है, तो मुझे कोई दिक्कत लग नहीं रहा है। बाकी आप, बाकी यही दोनों काफ़ी है, ठीक है, इतने फंडामेंटल्स ही काफ़ी है हमारे टेक्निकल को सपोर्ट करने के लिए। अब आगे चलते हैं अब टेक्निकल्स में, और टेक्निकल में सबसे पहली चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा कप एंड हैंडल पैटर्न। ये देखो, सबसे पहला कप, एक हैंडल, दो हैंडल, ब्रेकआउट, रिटेस्ट, उसके बाद ऊपर गया। इतना काम हो चुका है। मतलब क्या, एक हैंड देखो कप, एक हैंडल, दो हैंडल, ब्रेकआउट, रिटेस्ट, ऊपर गया, इतना काम हो चुका है। अब यहाँ पे क्या काम बचा है इसका, बस अब ऊपर जाना बाकी है, जहां तक ये जाएगा। पहला सवाल, नेकलाइन कौन सा है, 1325.7। स्टॉप लॉस कौन सा है, 1182, लेकिन मैं बोलूंगा 1182 के थोड़ा नीचे रख सकते हो तो 1180 के आसपास रख लो, वो ज़्यादा सही रहेगा। बाकी अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हो। रेजिस्टेंस लेवल्स के बारे में बात करें तो एक है 1438, एक 1629 एंड उसके ऊपर जो है एक है 1953। तो यहाँ पे जो है गाइस आपको रास्ते में एक ही लेवल मिलेगा which is one three, one four three eight point one five, ठीक है। इसी के आसपास का लेवल आपको मिलेगा one, one, one four three eight, one four three seven, इस तरह के लेवल। तो यहाँ पे अब क्या होगा इस लेवल पे, तो देखो यार क्या होगा वो तो कहा नहीं जा सकता। आ, इसने रिटेस्ट एक बार कर लिया है, ठीक है, तो मेरे हिसाब से ये वापस से रिटेस्ट करने नहीं आएगा।
अब यहाँ पे मैं आपको कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स गिनवाता हूँ। सबसे पहला fundamentals इसको सपोर्ट कर रहे हैं। सेकंड चीज कप एंड हैंडल पैटर्न है, ठीक है, जो कि कप एंड हैंडल पैटर्न एक बुलिश पैटर्न होता है। थर्ड चीज, कप एंड हैंडल पैटर्न में दो हैंडल्स हैं जो which is also a bullish pattern. यहाँ पे कुछ हद तक आप कह सकते हो इसने एक बार रिटेस्ट कर लिया है। जब रिटेस्ट होता है कोई भी आ, मतलब कोई पैटर्न बना, वो जब रिटेस्ट होता है ब्रेकआउट के बाद तो वो और भी सक्सेसफुल होने का चांस बढ़ा देता है। चार पॉइंट हुआ। पांचवा पॉइंट मैंने जो आपको समझाया कि यहाँ पे बुल रन आने वाला है, तो इससे क्या होगा, डायरेक्टली भी स्टॉक सारे स्टॉक्स ऊपर जाएंगे तो ये भी ऊपर जाएगा। इनडायरेक्टली भी जो है यहाँ पे लोग एक्स्ट्रा आएंगे क्योंकि बुल रन आ रहा है इन्वेस्ट करने के लिए, तो यह वैसे भी ऊपर जाएगा। तो दो तरफ से यहाँ पे जो है आप कह सकते हो जनता आने वाली है। बाकी यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि ये 50 ई एम ए और 200 ई एम ए दोनों के ऊपर है। एंड मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि 200 ई एम ए कभी ब्रेक नहीं होता, बार बार ये रेजिस्टेंस देता है, जैसे ब्रेक होता है तो वो सपोर्ट देने लगता है। तो ये वही चीज़ है, 200 डेज का ई एम ए के ऊपर है। एंड यहाँ पे देख भी सकते हो इसने एक बार या दो बार आप कह लो सपोर्ट भी लिया है 200 डेज ई एम ए के ऊपर से। और यहाँ पे 200 डेज ई एम ए ब्रेक होता है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम आता है, ये भी आपको पता होगा। एक और चीज़ यहाँ पे गाइज, अगर आप मुझसे पूछोगे कि हम बात कर रहे थे रेजिस्टेंस के बारे में कि 1438 का रेजिस्टेंस क्या करेगा, तो देखो यार अगर आप यहाँ पे टारगेट इसका पकड़ते हो, ठीक है, यहाँ पे अगर इसका इस तरह से टारगेट पकड़ते हो तो और इसको यहाँ लगाते हो तो ये जो है अराउंड इस रेजिस्टेंस के जस्ट ऊपर आता है, ठीक है। तो अगर मैं एडजस्ट करके इसको यहाँ तक कर दूँ तो आप अराउंड ऊपर ऊपर कह लो तेईस परसेंट के आसपास का गेन आपको मिल जाएगा, ठीक है, टारगेट के हिसाब से twenty three percent gain which is a decent percentage आपको मिल जाएगा। अगर आप इसको यहाँ से पकड़ते हो जहाँ पे ये अभी है फिलहाल, तो वहां से आपको अठारह परसेंट मिल जाएगा, which is also a good gain. और यहाँ पे अगर ये रिटेस्ट, सॉरी रिटेस्ट करने आता है तो फिर यहाँ पे आपको और भी अच्छा गेन्स मिलेगा वैसे तो। अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि ये रेजिस्टेंस का क्या, इसका तो बता ही नहीं रहे। तो देखो यार ये रेजिस्टेंस हो सकता है थोड़ा फंसा दे, हो सकता है इस लेवल पे वापस भेज दे, उसके बाद ये जो है इस तरह से ब्रेक करे एंड ये ऊपर यहाँ तक जाए, या फिर ये डायरेक्टली भी ब्रेक कर सकता है। ये उतना जो है दिक्कत नहीं करेगा जितना मुझे लगता है ये दिक्कत करेगा। और इसी वजह से मैं इसी इसके ऊपर जब जबकि टारगेट यहाँ इसी के, इसके आसपास आ रहा है, मतलब 1629 के ऊपर आ रहा है, तभी मैं बोल रहा हूँ आप 1629 पे बुक करके ही निकल जाओ, क्योंकि बेकार का यार क्यों फिर मान लो यहाँ तक पहुंचा फिर अचानक से प्रॉफिट बुकिंग आ गया, आपने प्रॉफिट बुक ही नहीं किया, तो इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ। अब यहाँ पे एक और चीज़ ये है कि क्या करंट मार्केट पोजीशन पे बनाया जा सकता है, बाइंग किया जा सकता है? मैं बोलूँगा येस, मैं कर सकता हूँ, आपका नहीं पता, आप खुद से डिसाइड करो। क्या आप यहाँ पे सेल करोगे? मैं बोलूँगा नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या आप यहाँ पे होल्ड करोगे? तो हाँ भाई बिल्कुल यहाँ पे होल्ड मैं करूँगा एंड सेल नहीं करूँगा। फ्रेश बाइंग हो सकती है अगर किसी ने यहाँ पे बाइंग किया है या फिर यहाँ पे किसी ने अगर बाइंग किया है, ठीक है, इन सब लेवल्स पे, तो वो और भी क्वांटिटी ऐड ऑन कर सकते हैं चाहे तो। एंड uh, बस यार एंड करते हैं वीडियो को, यही था वीडियो।
बाकी आ, ऐसा नहीं है कि ये ऑल टाइम हाई नहीं पहुंच सकता, ऑल टाइम हाई बिल्कुल पहुंच सकता है, बट uh, मैं एक short term trade के हिसाब से बता रहा हूँ। हाँ, आप फर्दर होल्ड कर सकते हो। अगर आप एक और चीज़ आप ये कर सकते हो कि यहाँ पे, मतलब मैं अपनी बात बता रहा हूँ ऑब्वियसली, कि यहाँ पे मान लो मुझे चार शेयर लेना है, चार, तो मैं तीन यहाँ लूँगा, एक यहाँ लूँगा, ठीक है। अगर मुझे प्रॉफिट बुक करना है, ठीक है, तो उसी तरह से मैं क्या करूँगा, ये वाला रेजिस्टेंस है, प्रॉफिट लेवल यहाँ मुझे बुक करना है, मैं तीन यहाँ बुक कर दूंगा, एक छोड़ दूंगा, एक अगर ऊपर गया गया, नीचे अगर इस जगह पे आ जाता है तो यहाँ बुक कर दूंगा फिर, है ना। बाकी मतलब एक होल्ड करूंगा, बाकी तीन निकाल दूंगा इस वन सिक्स टू नाइन के आसपास। तो बस गाइस यही था आज का वीडियो। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा <laughs> तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जैसे मैंने कह ही दिया था यार, एंड बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय हिंद एंड thanks for watching.